हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज 6 मई को सबसे पहले आपको बता दूं, आपका एमटीएस का कोई भी एग्ज़ाम नहीं था। ये वीडियो मैं लेकर आया हूं उन दोस्तों के लिए जिनका आगे आने वाले दिनों में एग्ज़ाम होना बाकी है। अभी तक जितने भी शिफ्टों में आपका एमटीएस का एग्ज़ाम हुआ है, उन सभी शिफ्टों में जिस लेवल के क्वेश्चन आपसे अभी तक पूछे गए हैं, हूबहू उसी लेवल के क्वेश्चन आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे। और आगे जिनका भी पेपर बाकी है, ये सभी क्वेश्चन आपको ज़रूर रट कर जाना है एग्ज़ाम से पहले, क्योंकि 100% यही क्वेश्चन आपके आने वाले शिफ्ट में पूछा जाएगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा और जिसने भी इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को जितने भी मेरे प्यारे दोस्त देख रहे हैं, एक साथ लाइक बटन दबा दीजिए वीडियो का और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और साथ में दोस्तों एमटीएस का रोज़ाना वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे है, पूरा वीडियो सभी के सभी एंड तक देखेंगे क्योंकि हूबहू ये क्वेश्चन आपके शिफ्ट में आएंगे। पहला क्वेश्चन है, सदीर या दासी अट्टम किस शास्त्रीय नृत्य शैली का पुराना नाम है? सादिर और Dasi Attam are the old name of which classic classical dance form. तो ये दोस्तों जो है ना, ये भरतनाट्यम शास्त्रीय नृत्य शैली का पुराना नाम है, तो भरतनाट्यम आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, मीराबाई चानू भारत के किस राज्य से हैं? Mirabai Chanu is from which state of India? तो ये दोस्तों मणिपुर से हैं, तो मणिपुर राइट आंसर होगा और इनका संबंध है वेट लिफ्टिंग से। बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आ रहे हैं एमटीएस में आपके। अगला क्वेश्चन है, who is the present chief of intelligence bureau? Intelligence bureau के वर्तमान में प्रमुख कौन है? आईबी के जो चीफ है ना वर्तमान में, ये तपन कुमार देगा हैं, तो तपन कुमार देगा आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, के के अम्मा किस नृत्य शैली से संबंधित हैं? K K Amma is related to which dance form? तो इनका संबंध है मोहिनी अट्टम से, तो मोहिनी अट्टम आपका राइट आंसर होगा। और ये क्वेश्चन ही आपके आने वाले शिफ्ट में आएंगे। बिल्कुल ऐसे जिन्होंने भी अभी तक एग्जाम दिया होगा उनको मालूम है, क्योंकि बिल्कुल ऐसे क्वेश्चन आपके शिफ्ट में आ रहे हैं और आगे भी ऐसे क्वेश्चन ही आएंगे। अगला क्वेश्चन, जनगणना 2011 के अनुसार भारत की महिला साक्षरता दर कितनी है? According to census 2011, what is the female literacy rate of India? जो फीमेल लिटरेसी रेट है इंडिया में अकॉर्डिंग टू सेंसस 2011, तो ये है 65.46%। अगर मेल की बात करें तो 82.14% है। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखिए, कौन सा राज्य एल्यूमिनियम का सबसे बड़ा उत्पादक है? Which state is the largest producer of aluminium? Aluminium का सबसे बड़ा जो उत्पादक है ना वो है ओडिशा, तो राइट आंसर करेंगे ओडिशा को। ठीक है, अगला क्वेश्चन, गोटीपुआ नृत्य भारत के किस राज्य का है? Gotipua dance is from which state of India? जो गोटीपुआ नृत्य है ना, ये भारत के ओडिशा का है, तो ओडिशा राज्य आपका राइट आंसर होगा। जिन्होंने भी इस वीडियो को अभी भी लाइक नहीं किया है, जितने भी मेरे प्यारे दोस्त वीडियो देख रहे हो, एक साथ लाइक बटन दबा दीजिए और वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा। और ऐसा ही वीडियो रोज़ाना देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले बेल आइकन को अगर आप ऑन कर लेते हो तो एमटीएस की रोज़ाना वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कांग्रेस के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? Who is the present president of Congress party? Congress party के वर्तमान में अध्यक्ष हैं मल्लिकार्जुन खड़गे, तो मल्लिकार्जुन खड़गे आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, प्रयाग प्रशस्ति संबंधित शिलालेख किससे है? Prayag Prashasti is a inscription related to, जो प्रयाग प्रशस्ति जो शिलालेख है ना, ये समुद्रगुप्त से संबंधित है, तो समुद्रगुप्त राइट आंसर होगा। और इसे लिखा है जो कवि थे ना दोस्तों, हरिसेन, हरिसेन कवि के द्वारा लिखा गया है इसे। अगला क्वेश्चन, गोवा राज्य के वर्तमान में मुख्यमंत्री कौन है? Who among is the present chief minister of Goa state? Goa state के जो वर्तमान में सीएम हैं वो प्रमोद सावंत हैं, तो प्रमोद सावंत आपका राइट आंसर है। और ये बीजेपी पार्टी से हैं। और गवर्नर अगर आपसे पूछे गोवा के, तो करंट जो गवर्नर हैं वो हैं श्रीधरन पिल्लई। अगला क्वेश्चन देखिए, असर्पश्यता का उन्मूलन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? दोस्तों असर्पश्यता का जो उन्मूलन है ना, ये अंडर आर्टिकल 17 में आता है, आर्टिकल 17 में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा तमिलनाडु राज्य का लोक नृत्य है? Which among the following is a folk dance of Tamil Nadu state? अब तमिलनाडु के तो बहुत सारे फोक डांस हैं, पर एक आपका कुमी भी आपको याद रखना है। जो कुमी है ये तमिलनाडु का है और ये एसएससी ने बार बार पूछा है, ध्यान रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, पुष्कर मेला एक वर्ष में कितनी बार मनाया जाता है? Pushkar Mela is celebrated how many times in a year? जो पुष्कर मेला है एक वर्ष में एक बार ही लगता है, तो वन टाइम आपका राइट आंसर होगा। ऐसे क्वेश्चन एमटीएस एग्जाम में आ रहे हैं, हूबहू ये क्वेश्चन आपके आने वाले शिफ्टों में आएंगे। तो जिनका भी आगे आने वाले दिनों में पेपर बाकी है, वीडियो को पूरा जरूर देखना, बीच में मत छोड़कर जाइएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी मीठे पानी की झील नहीं है? Which among the following is not a fresh water lake? तो यहाँ पे ऑप्शन में सांबर लेक है। सांबर लेक आपको पता होगा ये खारे पानी की झील है, ना कि मीठे पानी की, तो सांबर लेक करेक्ट हो जाएगा। और अगर आपने बात करें मीठे पानी की सबसे बड़ी झील, वो है वुलर लेक, जो कि जम्मू कश्मीर में है। भारत की बात कर रहा हूँ, अगर पूरे विश्व में बात करें तो सुपीरियर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, Jhaveri sisters are related to which dance form? जो झावेरी सिस्टर्स है ना, ये संबंधित है मणिपुरी डांस से, तो मणिपुरी डांस आपका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, कादम्बरी पुस्तक के लेखक कौन है? Who is the author of the book called Kadambari? Kadambari पुस्तक के लेखक हैं बाणभट्ट। और ये दोस्तों इनके द्वारा दोस्तों आपको बता दूं हर्ष चरित्र भी इनके द्वारा ही लिखी गई है, ठीक है। और ये दोस्तों ये कवि थे, राज्य कवि थे हर्षवर्धन के टाइम में, ठीक है। हर्षवर्धन के जो कवि थे ना वो आपके बाणभट्ट थे और इनकी प्रसिद्ध पुस्तकें हैं कादम्बरी और हर्षचरित्र। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन जो कि उन्नीस सौ उनतीस में हुआ था के अध्यक्ष कौन थे जिसमें पूर्ण स्वराज प्रस्ताव पारित किया गया था? Who was the president of the Indian National Congress Lahore session 1929 in which Purna Swaraj resolution was passed. तो उस समय जो आईएनसी के जो चेयरमैन थे दोस्तों वो जवाहरलाल नेहरू थे, तो जवाहरलाल नेहरू आपका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, व्यापार करने की स्वतंत्रता भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? फ्रीडम टू ट्रेड और business comes under which article of the Indian constitution? तो ये आता है आर्टिकल 19 में, अनुच्छेद 19 में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में प्रथम खेल रत्न पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया था? Who was awarded the first Khel Ratna award in 1991 और 1992? तो विश्वनाथन आनंद जी को जो है ना सम्मानित किया गया था और इनका संबंध है शतरंज से। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन ऊष्मा का सबसे अच्छा चालक है? Which among is the best conductor of heat? तो ये है सिल्वर, चांदी, जिसका एटॉमिक नंबर होता है 47। अगला क्वेश्चन, जो भारत का सबसे दक्षिणी बिंदु है वो क्या कहलाएगा? Which is the southern most point of India? Indira point को सबसे दक्षिणी बिंदु बोलेंगे। और एक बार इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, ये बार बार पूछे जाते हैं एग्जाम में आपके। अगला क्वेश्चन, इनमें से किसे गोल्डन फाइबर के रूप में भी जाना जाता है? Which among is also known as the golden fibre? Golden fibre के रूप में जूट को जाना जाता है, तो जूट आपका करेक्ट आंसर होगा। तो ये थे आज के क्वेश्चन। ये वीडियो अगर आपने यहाँ तक देखा है तो आने वाले दिनों में अगर आपका एग्जाम होना है तो यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब के साथ एंड कीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।